आप सभी का स्वागत है। यह गन्ने की सी ओ एस तेरह दो सौ पैंतीस प्रजाति है। आप देख सकते हैं कि गन्ने का जो पौधा है बहुत अच्छा है इस प्रजाति का। इंटरनोड की लंबाई देखें करीब हाँ, बीस सेंटीमीटर तक अभी है और नीचे से ऊपर तक सारे जो इंटरनोड हैं यानी जो गन्ने की पोर हैं उनकी लंबाई एक जैसी है। ये फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में इसको लगाया गया है, लेकिन अभी लगभग चौदह नोड इसमें बन चुके हैं। बहुत अच्छी लंबाई गन्ने की है, मोटाई अच्छी है। और जो क्लम्प आप नीचे देखें यहाँ पर कि क्लम्प में जो टिलस निकले हुए हैं समान मोटाई के हैं और एक साथ निकले हैं, ऊपर की तरफ एक साथ निकल कर जा रहे हैं, यूनिफॉर्मिटी है उसमें, जिससे गन्ने का वजन बेहतर मिलेगा। एक और ख़ास बात देख सकते हैं कि गन्ने की जो पत्तियां हैं नीचे से लेकर ऊपर तक हरी हैं, जिससे इनका जो फोटोसिंथेसिस है यानी जो भोजन बनाने की प्रक्रिया है वो अभी चल रही है, जिससे गन्ने अभी बढ़ेगा और इसकी मोटाई भी बढ़ेगी। किसान भाइयों, ये सब बताने के बाद आप ये सोचते हैं कि बीज कहाँ से मिलेगा। बीज आप गन्ना शोध परिषद शाहजहाँपुर से ले सकते हैं। मैंने यहाँ बांधना इस वैरायटी को दिखाया है। कमर के बराबर आप इसको बांधें, उसी क्लम्प को बांधें, एक सिंगल क्लम्प को बांधें, क्लम्प को पहले बंधाई में मिलाएं नहीं और गन्ने की पत्ती नीचे न उतारें, जिससे कि स्प्राउटिंग ना हो चुकी ये वैरायटी स्प्राउटिंग प्रोन्ड है, यानी स्प्राउटिंग हो सकती है। गन्ने की पत्ती ना उतारें, मैं बार बार इस वैरायटी के लिए कह रहा हूँ, और बंधाई भी जरूर करें। एक और सेंसिटिविटी इस वैरायटी की, इसमें नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर का बाद में यानी जुलाई अगस्त में ज़्यादा प्रयोग ना करें, पहले ही कर लें। और जब भी डालें तो इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास डालें, यानी स्प्रे करें। जो वाटर सॉल्युबल फर्टिलाइजर्स उनका अगर स्प्रे करते हैं तो ये वैरायटी अच्छी चल सकती है। एक और बात कि इस वैरायटी में टिलरिंग बहुत अच्छी है, तो जो गन्ने आपके ख़राब हैं यानी पतले हैं उनको बिल्कुल शुरुआत में निकाल दें और हल्की मिट्टी चढ़ा दें, चूँकि ग्रोथ इस वैरायटी में होती ही होती है। किसान भाइयों, इसका बीज हमने बताया अपनी गन्ना शोध परिषदों से ले सकते हैं, हमसे कांटेक्ट करके भी थोड़ी मात्रा में ले सकते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी में मिट्टी चढ़ाना, अर्थिंग अप करना जरूरी है। अभी हम इसकी बंधाई पूरी जब होगी फिर वीडियो आपको बनाकर दिखाएंगे। एक अच्छी प्रजाति है, आप प्लाट को पूरा ध्यान से देखें। अगर आप केयर करेंगे तो बहुत अच्छा आपको उत्पादन दे सकती है। इसकी जो रैटून है उसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी है, शुगर का कंटेंट ज़्यादा है, चीनी मिलों की भी पसंद है और किसानों को उत्पादन दे सकती है। सावधानी बरतनी है। साढ़े चार फीट की दूरी पर बोएं, तीस सेंटीमीटर गहरी ट्रेंच में इसकी बुआई करें। अगर हो सके तो सिंगल बड से बोएं और मिट्टी दो से तीन सेंटीमीटर डालें। सीड का ट्रीटमेंट जरूर करें। बोरर की पॉपुलेशन कभी भी इसमें बिल्टअप ना होने दें, यानी जो इंसेक्टिसाइड हैं चाहे इमिडाक्लोप्रिड या क्लोरोपाइरीफॉस का कम से कम दो स्प्रे पंद्रह दिन के अंतराल पर करें और एक बार एक फंजीसाइड का स्प्रे अगर कर देते हैं तो ये वैरायटी काफ़ी अच्छा उत्पादन आपको दे सकती है, चाहे पेड़ ही हो और चाहे पौधा हो। इस समय जो इसमें केयर करने की आवश्यकता है कि आ, मिट्टी चढ़ा दें और बंधाई कर दें, यूरिया न डालें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।